नमस्कार, हिंदी साहित्य वारता में आप हैं इस वक्त सुभाश्टाकर के साथ दोस्तों, जून 2020 नेट जियारेप के परिक्षा का परिणाम आ चुका है और बहुत सारे विद्यातियों ने नेट जियारेप के लियर कर लिया है और बहुत स्टुएंट्स ऐसे भी हैं जो नेट जियारेप से चूक गए हैं तो ऐसे में सबसे पहले जिन लोगों ने नेट या जियारेप की परिक्षा उतिर्ण कर ली है उन्हें हिंदी साहित्य वारता परिवार की तरफ से बहुत बहुत बधाई शुब काम ना है और उनके फ्यूचर के लिए कि वो जहां भी जाएं अच्छे से हमेशा शीर्ष पर ही रहें और जो लोग नेट या जियारेप से कुछ अंकों से चूक गए हैं या जिनका किसी कारणवश इस बात नहीं हो पाया है उन्हें भी best wishes and मैं ये कहना चाहूंगा कि उन्हें भी हताश और निराश होने की बिल्कुल भी जरूरत नहीं है क्योंकि कहते हैं कि गिरते हैं शाही सवार ही जंगे मैदान में वो तिफल क्या खाग गिरेंगे जो गुटनों के बल चला करते हैं सो दोस्तो कभी भी हताश और निराश नहीं होना चाहिए क्योंकि गिरता वही है जो चलता है है ना जो दोड़ेगा वही गिरेगा जो दोड़ेगा ही नहीं वो कभी गिर भी नहीं सकता तो हमेशा motivate रहें, future जो है वो हमारा है, है ना, जिनका होना था वो हो गया, in future, किसका होगा, हमारा ही होगा, ये सोच हमारे मन में होनी चाहिए, मन से इंसान को कभी भी नहीं तूटना चाहिए, कहते हैं कि कोई भी युद्धा, हजार बार युद्ध हार जाए, लेकिन उसके मन से अगर वो अपनी हार को सुईकार कर लेता है, तो उसकी हार निश्चित होती है, otherwise वो उसके बात भी जीत सकता है, इसलिए हर एक सफल व्यक्ति के पीछे, उसकी असफलता की कहानिया जरूर होती हैं, खीक है ना, तो इसलिए बिलकुल भी हताश और निराश हमें नहीं ह होना है, ये चीज बहुत ही मौतवपूर्ण है, तो आज हम जो बात कर रहे हैं देखिए कि JRF 2021 के लिए हमने तैयार कैसे होना है, वो चीज है, तो सबसे बड़ी बात उसके लिए मैं पहले भी आपको कह रहा हूँ कि हमें बिलकुल मोटिवेट होके रहना है हमेशा, ठीक ह फ्यूचर हमारा है, मैं हमेशा ये कहता हूँ, और एक चीज देखिए, हिंदी सहीत्यवारता चैनल में आपने देखी होगी, यहां पर आपने ये लाइन फोकस करना कि हमेशा आपको ये लाइन लेखी हुई मिलेगी, if you can dream it, you can do it, अगर आप net JRF का सपना देख रहे हैं, तो ये आप देख सकते हैं, तब आप उस सपने को साकार भी कर सकते हैं, और वो आप हो भी सकते हैं, आपको अगर लगता है कि आप JRF कर सकते हैं, तो definitely आप कर सकते हैं, तो इसलिए मेरे कहने का मतलब ये था, कि मन से कभी भी नहीं तूटना है, मन से अगर आप तूट गए तो समझो आपने अपनी आधी लड़ाई वहीं पर हार ली इस बार नहीं हुआ कोई बात नहीं जून 2021 आने वाला है ये कोई कुम कमेला नहीं है कि 12 साल बाद आएगा बस कुछ महीनों की बात है उसके बाद तुरंत अभी से हम क्या कर देंगे पूरी की पूरी अपनी प्रेपरिशन शुरू कर देंगे अब बात ये आती है कि जेयारफ या नेट ही क्यों करना है दोस्तों आप लोग देखते हैं बहुत सारे जो हमारे आजकल ऐसे विद्यारती हैं जो नेट और जेयारफ की तरफ बढ़ रहे हैं वो क्यों बढ़ रहे हैं क्योंकि एक चीज है अब अगर आपने युनिवर्सिटी या कॉलेज में टीचर बनना है तो आपको सबसे महत्वपोर्ण चीज गया है कि आपके पास नेट होना बहुत जरूरी है और अब हर एक बच्चा जागरूख है या फिर ये ट्रेंड बन गया है कि आपको UGC की परिक्षा क्लियर करनी ही है अब आप देखेंगे पहले इस तरीके से इतना रुजहान नेट जारब की तरफ बच्चों का नहीं था लेकिन अब MMA या ग्रेजूशन के दौरान ही बच्चा क्या कर देता है प्रिकल टास्क है ये लेकिन फिर भी हमने छे महिने में इसको कैसे पूरा करना है ये संपूर्ण जो भी रणनीती है कि किस तरीके से हम इस एक्जाम को क्रेक कर सकते हैं ये सब चीज़े हम आज डिसकस करने वाले हैं अब चाहे जितने मर्दी जो चीज़ें भी हो जाएं हमने एक ही चीज़ टार्गेट करनी है वो है ज्यारेफ तो एक चीज़ देखे यहां पर हमने नेट कहीं भी मेंशन नहीं किया है और यही हमारी स्पार की सबसे बड़ी प्लानिंग है कि हमने अर्जुन की तरह मचली की आँख को ही देखना है मचली को नहीं देखना नेट क्या है हमारी लिए मचली है लेकिन जो ज्यारेफ है वो मचली की आँख है हमने वहां तक पहुंचना है टार्गेट हमारा पहला क्या है वो ही होना चाहिए तो सबसे बड़ी बात यह है कि अपना goal हमारा set हो गया है, निश्चित है कि हमने कहां पर पहुँचना है, मचली की आंक तक पहुचना है और आंक रूपी जो जी आरेफ है, है ना, जी आरेफ रूपी जो आंक है, वहां तक पहुँचना है और हिंदी की जी जी आरेफ की परि परिक्षा दे के आए हैं UGC Net की अभी और उसका हमने क्या करना है स्टीक विशलेशन करना है क्या ना स्टीक विशलेशन कैसे होगा देखिए हम क्या कर रहे हैं कि जब भी हम परिक्षा दे के आते हैं उसके बाद हम अपने जो भी question paper हैं उसको हम क्या करते हैं solve करने की घर बैठके कभी करते ही नहीं हैं तो सबसे महत्पूर्ण चीज़ें यह हैं कि जितनी भी परिक्षाएं आज से पहले पूछी गई हैं आप क्या करो कि पूरा का पूरा उसका विशलेशन करो कि मुझसे कमिया कहां पर रह गई हैं है न क्या किस तरीके का प्रशन पत्र पूछी जारी है, सबसे महत्पूर्ण चीज है कि आपने परिक्षा का जो है बिशलेशन करना है, प्रशन पत्र का, अगर आप वो चीज नहीं कर पा रहे हैं, तो आप आगे नहीं बढ़ सकते, सबसे महत्पूर्ण चीज है कि आपने अभी जो परिक्षा दी है, वहाँ पर आप से कहां पर चूक हुई है वो चीज चिहनित करनी है तब ही तो मैंने यहां पर देखे दूसरे नमबर पर लिखा भी है कि अपनी कमजोरियों को पहचानना है चिहनित करना है उनको हम क्या करते हैं? अक्सर अपनी कम्यों को चुफाना शुरू कर देते हैं अगर मैं एक प्रशन वो ठीक कर लेता हमने सिर्फ एक प्रशन इस बार ठीक नहीं करना है हमने पूरे के पूरे सौ में से कोशिश यह करनी है कि 90 प्रशन जो है हिंदी में लाने है और यह कोई बड़ी बात नहीं है यह हम कर सकते हैं ठीक है तो अपने वीक पॉइंट को हमेशा ही दूणने की कोशिश करनी है जितने भी हमारे पेपर अभी तक हुए है हमने कहां कहां गलती की है आप देखेंगे बहुत सारे कॉमन से कोशन ऐसे होंगे जो हमने गलत किये होंगे अब दूसी चीज यह है कि आपने factual question गलत किये है या आपने conceptual question गलत किये है वो भी हमें देखना पड़ेगा है न कि ऐसे question जो to the point पूछे गए थे आपने वो भी गलत कर दिये यह चीज हमने निश्चित कर ली तो मतलब क्या है हमारा वो कमजोर पक्ष है हमें उसमें सुधार करने की जरूरत है दूसरा है कि आपका मजबूत पक्ष कौन सा है वो भी देखना है कि किन unit से या कौन से ऐसे question है जो आप जल्दी कर रहे हैं या उनको अच्छे तरीके से आप समझ रहे हैं परिक्षा में बैठने से पहले और परिक्षा में उनको आप अच्छे तरीके से करके भी आ रहे हैं मतलब पहली जो चीज है सबसे मौतपूर्ण चीज है आप इस बार net या jrp की परिक्षा देके आए हैं ठीक है उसको आपने विशलिशित करना है सबसे पहले तब तक आगे बढ़ना ही नहीं है आत्म जिसको उगलते हैं आत्म चिंतन मतलब अपने को समझना है कि मेरे में क्या कमिया थी कौन से यूनिट्स मैंने अच्छे से किये हैं किन यूनिट्स को मैंने तुका मार के किया गए यह भी आपको पता होता है कि यह प्रशन मुझे आता था यह नहीं आता था तो वो जो सारी चीज़े हैं वो हमने सबसे पहले क्या करनी है चिंत करनी है तो इस जो तीन यह टॉपिक्स मैंने यहां हैडिंग्स रखे हैं देखिए इनसे एक ही बात निकलती है कि आपने खुद को समझना है कि आप क्या है है ना कि आपने कितनी गलतियां की है और आपने कितनी अच्छे से पेपर को सौलू किया है सबसे बड़ी रणनीती यही है आगे बढ़ने के लिए और जो लोग शुरूआत कर रहे है उनके लिए भी यही है कि आप प्रिब्यस एर के पेपर से शुरूआत करेंगे कि किस तरीके से प्रशन पूछे जाते हैं वहां से आप उठाना शुरू कर देंगे कि पीछे के पेपरों को तरीके से है ना नेक्स आता है देखिए उसके बाद दूसरी चीज है कि अब हम स्टार्ट कैसे कर लिए यह चीज हमने समझ ली कि हमने अपनी कम्यों को देख लिया हमने पूरा विश्टेशन कर दिया कि कौन से यूनिट से ज़ादा फोकस किया गया था कि यूनिट से कम पुछा जा रहा है ये सारी चीज़े जब हमने कर रही कौन से आपके विग पॉइंट है कौन से आपके स्ट्रॉंग जोन है वो आपने सब कुछ देख लिया अब हमारी सबसे जो महत्वपूर्ण चीज है कि अब हमने JRF 2021 के लिए कैसे प्रिपेर होना है और कैसे हमने री स्टार्ट करना है एक बार फिर से सबसे बड़ी बात ज्यादा सोचना छोड़ दे अपने अतीद को छोड़ दे या ये सोचें कि यार उसका हो गया मेरा नहीं हुआ यार मैं इतना अगर कर देता तब हो जाना था ये चीज़ें इनसान को अंदर ही अंदर खाती रहती हैं और यहां से हम कभी भी आगे बढ़ ही नहीं सकते इसलिए ज्यादा सोचना बिल्कुल भी बंद कर दें क्यूंकि अगर आप अपने past के बारे में सोचते रहेंगे तो आपका present जो है और आपका future जो है वो कभी भी सही नहीं हो सकता क्यूंकि past is dead and gone we have only present इसलिए ज्यादातर सोचने वाले लोग सोचते ही रह जाते हैं और जो लोग करने पे action पे जो भरोसा रगते हैं विश्वा सकते हैं वो लोग हमेशा आगे बढ़ते हैं इसलिए सोचने का जो time था वो चला गया है एक December को result आ गया है आज 5 तारीक हो गई है अगर आप अभी भी सोच रहे हैं तो इसका मतलब यह है कि आप सोचते ही रह जाएंगे इसलिए सोचना बिल्कुल भी छोड़ दे और सीधे अपने कार्या में सनलगन हो जाएं जो भी हमारा target है जो भी हमारा लक्षे है उसके लिए prepare हो जाएं अभी से दिड़ इच्छा शक्ती से शुरुआत करना determination create determination होनी चाहिए हमारे में तीक है अगर हमारे पास इच्छा शक्ती है तो क्या है तो हम definitely इसको start कर देंगे है ना हम ये सूच रहे हैं कि अभी हम थोड़ा सरदियों के मज़े ले लेते हैं या हम अभी कुछ टाइम और देख लेते हैं कि किस तरीके से समझ ही नहीं आ रहा है हमें कि हमने करना क्या है ये चीज अपने दिमाग से निकाल देनी है अपने पूरे एफ़र्ट के साथ पूरे जोश के साथ और जुनून के साथ आगे बढ़ना है इसको कहते हैं कि आपके पास दिड़ इच्छा शक्ती होनी चाहिए कि जून है तो लास्ट है उसके बाद ये मान के चलो कि हमारे पास वो आखरी चांस है और वहाँ पर हमने इसको क्रैक करना है क्यूंकि पीछे में हमेशा कह रहा हूं कि भीड़ी इतनी जादा आ रही है कि आप उसका अंदाजा भी नहीं लगा सकते है आज हम देखते हैं पहले या दो-तीन साल पहले हम देखे मैक्सिमम पांच लाख के आसपास बच्चे इस परिक्षा को उप देते थे आज हम देखते हैं कि 8-9-10 इतने लाख बच्चे जो है नेट की परिक्षा दे रहे हैं तो बहुत ज्यादा कंपेटिशन होने वाला है इसलिए जियारफ आखरी 2021 में ही करना है यह इच्छा शक्ती मन में रखनी है नेक्स देखिए पूरुव के जो प्रशन पत्र हैं उनको हल करना तो यहां से ही मैं स्टार्ट कर रहा हूँ क्यों कर रहा हूँ क्योंकि क्या उनका लेवल रहने वाला है ठीक है और आप देख रहे हैं डे बाई डे जो हमारी प्रसेंटेज है कट अफ है वो इंक्रीज हो रही है ना कि डिक्रीज हो रही है ना ओपर की औरी ही जा रही है खासकर जो general category है उनके लिए और भी जादा क्या है उपर है और ना सिर्फ general categories जितने भी हमारे दूसरे जो categories हैं सब के लिए क्या है ये परिक्षा का जो परिणाम है वो उपर ही cut up रहने जा रही है क्यों क्योंकि educators आपके online जो educator हैं वो बहुत ज्यादा है और बहुत सक्षम है आप देखते हैं ना सिर्फ हिंदी सही तेवारता लेकिन बहुत सारे channels आपको ऐसे platform में मिल जाएंगे जो online study त्यारियां करवाते हैं और बहुत ज्यादा जो जिनको कहते हैं कि excellent बच्चे जो हैं आगे बढ़ रहे हैं तो इसलिए strategy आपकी बिलकुल stick होनी चाहिए सही होनी प्रशनों से आपने एक चीज ये समझनी है कि किस तरीके का pattern है पूछा क्या जा रहा है किस level तक आपका जो परिक्षा में प्रशन पूछ सकता है ये चीज हमें समझा जाने चाहिए कि अच्छा यहां से इस तरीके से भक्तिकाल से यहां से प्रशन पूछा था तो अगली अपने एक idea लेना है ठीक है और repeat होने की संभावना बहुत कम है कि आप ये मान के चलेंगे कि ये पिछली बार या आया था यही इस बार आ जागा नहीं वहां से प्रशन से प्रशन बनने की संभावना रहती है ये एक चीज है दूसरी ये चीज है कि वहां से आपको पता च कर लिया कि हमारा target क्या है हमारा target सिर्फ GRF है 2021 का हमारे पास इच्छा शक्ती है हम उसको कर सकते हैं है ये सारी खुद को motivate करने के लिए तरीके हैं कि आप motivate रही है हमेशा आपको कोई नहीं हारा सकता जो मैं पहले भी कहा कि मन से कभी नहीं हारना है ठीक है और प्रशन पत्र को हल कर लो ये चीज़ है पहली उसके बाद देखिए आगे क्या करना है हमने पाठ्यक्रम हमेशा दिमाग में रखें फिर आपका सिलेब बसाएगा ठीक है ना आपका जो रास्ता है वो वहीं से ही तो जाता है इस बाद जब हमने पूरे के पूरे अपने analysis किया था जो आप देख सकते हैं हमने उसको बनाया हुआ है वहाँ पर हमने 46 से 50 मिनिट के बीच का lecture है वहाँ पर अच्छे से एक एक unit से किस unit से कितने प्रशन आये थे वो हमने देखे थे और पूरे के पूरे जो 100 के 100 प्रशन थे हमारे पाठ्यक्रम में से ही पूछे गए थे तो मतलब कि UG PC का जो पाठ्यक्रम है Net Hindi का वहाँ से आपको कहीं भी इधर उधर जाने की जरूरत नहीं है जो जो चीज़े उसमें mention की गई है उन्हीं में से प्रशन पूछे गए थे ठीक है ना तो इसलिए सबसे पहली और most important बात क्या है जब हमने सारा कुछ सोच लिया जब हमने previous year की paper देख लिए उसके बाद एक चीज और है कि आप अपने पाठ्यक्रम को हमेशा अपने पास रखिए जब भी आप तैयारियां करते हैं और देखते रहिए कि किस तरीके के प्रशन पूछे गए हैं है ना क्या ये पाठ्यक्रम में शामिल थी ये चीज़ें बिलकुल थी और अगर आपको नहीं पता या फिर आपको लगता है कि नहीं ऐसा नहीं है तो आप वो वाली वीडियो ज़रूर देखें जो हमने एनलिसिस पूरा किया हुआ है जून 2020 की परिक्षा का चाहे आपकी इविनिंग सेशन की हो चाहे आपकी मौनिंग सेशन की दोनों में पाठ्यक को याद रखना है कि अच्छा ये चीज है ये ही पढ़नी है उसके बाहर बिल्कुल भी नहीं जाना है अगर आप पाठ्यक्रम के बाहर जाते हैं तो मान लीजे आप रास्ता ही नहीं है पता ना एक तरिके से अपने रास्ते पता होने चाहिए ये रास्ता कहा जाता है तो आपका जो JRF का रास्ता है वो पाठेक्रम के जरीए ही पूरा होता है, कई बार बच्चे को पाठेक्रम ही पता नहीं होता है, वो अपने हिसाब सही पढ़ रहा होता है बड़ चीजों को तो वो नहीं करनी है, ठीक है, नेक्स्ट यदि किये वैचारीक और तथ्यात्मक पूछे जा रहे हैं, उनको समझना है कि किस तरीके से प्रशन बनते हैं, क्या उनका रेश्यो रखा जाता है, कहां से प्रशन वैचारीक आ रहे हैं, जादा कहां से आपको तथ्यात्मक प्रशन पूछे जा रहे हैं, वो चीज़ भी हमें समझ आनी चाहिए, क्योंकि मैक्स जो पेपर है वो इस तरीके से ही पूछा जाता है और दोनों का इसमें खासकर हिंदी में क्या है मिश्रन ब्राबर ब्राबर ही रहता है आप देखेंगे कई वार क्या होता है कि हमें बिल्कुल to the point प्रशन पूछ जाते हैं कि रचन किसकी है यह कब लिखी गई थी तो यह क्य का पूरा तथ्यात्मक प्रशन है यह इसलिए इनको जरूर समझ लें कि यह किस तरीके से पूछे जाते हैं नेक्स दाता देखिए ज्यादा समय वैचारिक प्रशनों को समझने में दे मतलब जो आपके conceptual question है वहीं से आपका जो factual है वो भी automatically clear होता जाएगा तो इसलिए ज्य जादातर समय किस के लिए देना है वैचारिक प्रशनों को समझने के लिए ही देना है ऐसे ही प्रशन परिक्षा में पूछे जाते हैं आप देखते हैं कथन और कारक वाले question या फिर जो कूट वाले question है वो कहां से आपके clear होते हैं वह जादातर आपके जो आप किताबे थोड़ा clear हो जाएगा तो ऐसा भी बिल्कुल नहीं है थोड़ा बहुत आपको फिर भी पढ़ना पड़ेगा आपके पास books होनी चाहिए authentic books होनी चाहिए इसके उपर भी हम complete अभी आगे बात करेंगे कि कौन-कौन सी ऐसी पुस्तके हैं जो UGC net हिंदी की परिक्षा के अक्सर ये बच्चे क्या करते हैं इस point को समझने के लिए देखना कि पूछते हैं कि सर हमें dates याद नहीं रहती है अब उनको कैसे याद रखना है या कौन सी रचना किसकी है ये याद नहीं रहता है कौन किसने कब लिखा है तो इसके लिए best तरीका यही है कि आप इनको नि अपर कि जितनी भी आपको देखिए जो भी dates हैं वो याद लंबे समय तक नहीं रहेंगी और होता भी यही है कि आप एक दो बार उनको पढ़ लेंगे तो आप ज़्याद ज़्याद दो तीन दिन उसको याद रख लेंगे चौते दिन पढ़ना छोड़ देंगे तो अब ब इस तरीके से ये remind होती रहेंगी रिफ्रेश होती रहेंगी चीज़ें तो तथ्यात्मक प्रशनों को जो factual question है उनको इस तरीके से ही याद करना है एक तरीके से बोले तो ensure कि रट सकते ही आप इसको है ना इसके लिए रटा मारना ही पड़ेगा अगर आपको याद नहीं हो तो ठीक है ना clear है तो ये हो गया पूरी चीज़ें कि पाठेक्रम को पास में रखो किस तरीके का पेपर आ रहा है तथ्यात्मक आ रहा है आपका वैचारी का रहा है वैचारी कई वार जादा पूछ ले जाता है कई वार तथ्यात्मक जादा पूछ लिया जाता है तो उसके जो आपके किताबें हैं उनका चैन बहुत जरूरी है कि आपको करना आना चाहिए कौन सी पुस्तक आपने कब पढ़नी है और ये भी आपको पता होनी चाहिए है ना देखिए इसके लिए सबसे जरूरी चीज़ क्या है कि आपके पास एक तू मैं हमेशा कहता हूँ कि अचार आपका डॉक्टर नगेंदर का हिंदी साहित्य का इतिहास है ठीक है उसके बाद आपका जो हिंदी साहित्य और संबेदना का जो विकास है जो रामसरूप चत्रुएदी का है वो आपके पास होना चाहिए फिर बच्चन सिंग के दूसरा इतिहास बहुत सारी चीज़े हैं ये मेन-मेन चीज़े हैं विशुनात्री पार्टी का जो इतिहास है देखिए वो भी क्या है बहुत अच्छी पुस्तक है उसको भी आप ले सकते हैं जो भी हमारे जो वैचारी प्रशन है वहां से बहुत सारी चीज़े क्लियर हो जाती हैं ये तो होगी इतिहास की पुस्त क्या है उसकी अधार भूमी क्या है तो उसके लिए जो बेस्ट पुक है देखिए वो है आपकी रामचंदर तिवारी का हिंदी का गद्य साहिद्य उसको आप जरूर ले सकते हैं हलांकि बहुत महंगी पुस्तक है वो लेकिन अगर आपने जी आरेफ की परिक्षा को पास कर करना है तो आपको वो पुस्तक लेनी चाहिए मेरे अनुसार क्योंकि उसके अच्छे से और विस्तार से एक तरीके से दिया है कि कौन सी चीज कहां पर है और जितने भी मुख्य मुख्य जो हमारे लेकक हैं देखिए वो भी उसमें मेंचंड हैं उनके बारे में उनकी विश क्या है आपकी जो इतिहास की पुस्तके हैं जो तीन चार मैंने बताई जो मौतअपूर्ण हैं वहां से कवरप हो सकती हैं यह बिस्तार से मैं आगे इसके लिए लेक्ट्र आपके लेकर आऊंगा क्यों कौन कौन सी चीज़े हैं किन किन बुक्स के जरीए हम किन किन नियासों से आपने देखा कि बहुत बारीक सी चीज़ें पूछ ली जाती हैं तो उसलिए उसकी या तो पीडियाप रखो अपने पास या आपके पास कहीं भी कोई दूसरी चीज़ें हैं या उसकी बुक्स ही आप खरीच सकते हैं तो वो भी मच बेटर है तो ये कुछ एक मह हास से रिलेटिड जो भी पुस्तकें जिस जिस सहित्यकार उने लिखी हैं उनको पहले पढ़ो आपकी क्या चीज़ें वो लिख रहे हैं गाइड़ बुक का काम सबसे आखिर में आता है हमारी वो क्या करवाए गया रिवीजन करवाने के लिए क्या हैंगी गाइड़ बुक काम आएंगी तो पहले से ही स्टार्ट गाइड बुक से नहीं करना है उनको लास में पढ़ना है सार की रूप में उनको देखना है कि वो कहते क्या हैं क्या क्या चीज़ें उनने प्रमुकता से उसमें दी हैं आप देखते हैं कि बहुत बारीक चीज़ें होती हो जो उनको पकड़ना है, आखिर में जो आपने क्या करना है, गाइड को पकड़ना है, वहां से आपने चाहिए सरसोधी पांडी की पुस्तक उसके लिए पैस्ट है, उसको आप लास्ट में एक पूरा कंप्लीट उसको रीड कर लीजिए आखिर में, तब आप क्या है, अच्छे से इसको पिलिगर कर सकते हैं तो ये कुछ एक महत्वपूर्ण चीजे हैं इसके अलावा पाश्चात्य कावशास्त्र भारत्य कावशास्त्र और जो हमारा वैचारिक पिष्ट भूमी है और जो आपकी हिंदी कवीता है उसके लिए भी मैं विस्तार से आपको बताऊँगा कि कौन सी पुस्तकें आपने कब लेनी है अभी फिलाल मैं यहाँ पर इसमें इतना ही बताना चाह रहा था कि आपके पास उप्योगी पुस्तकें कौन कौन सी हो सकती है है ना और कौन सी पुस्तक हमें कब पढ़नी चाहिए और क्या हरे की काई के लिए अलग है और क्या हमें गायट लेनी चाहिए या नहीं लेनी चाहिए यह सिंपल इतना था नेक्स हम जब भी आपके लिए वीडियो लेकर आएंगे तो वहाँ पर हम ये बात जरूर करेंगे कि हमने किन-किन पुस्तकों से जानकारी हासिल करनी है UGC-JRF को क्रेक करने के लिए और एक चीज महत्पून चीज है दोस्तों आपने देखा होगा आपकी सफलता में हमेशा कोई न कोई व्यक्ति आही जाता है आपको बधाई देने लेकिन आपके संगर्शों में कोई आपके साथ नहीं होता है संगर्श हमेशा अकेले ही इनसान को करना पड़ता है लेकिन हिं गल्प आज करते हैं और इस परिक्षा को उतीरन करने के लिए सबसे महत्वपूर्ण जो चीज़े दी कि आखिर में कि सफलता का मूल मंत्र क्या है वो है निरंतरता कॉंटिन्यूटी अगर आप ने अपनी निरंतरता को बीच में खो दिया सिर्फ नेट की बात नहीं हो रही है यह चाहिए आप कोई भी परिक्षा दो उसके लिए आपको क्या करना पड़ेगा कॉंटिन्यूटी रखनी पड़ती है अगर आप यह करेंगे एक दिन पढ़ लिया तीन दिन गैपते दिया उसके बाद 34 दिन आपका मन किया पड़ने का फिर आपका यह जो है सपना सपना ही रह चाहेगा तो इसलिए कॉंटिन्यूटी होना बहुत जरूरी है अगर आपके पास कॉंटिन्यूटी है निरंतरता है तो आप कोई भी चीज अच्छे से कर सकते हैं आपको याद होगा कचवे और खरगोश की कहानी खरगोश को ये लगता है कि मैं तो कचवे से तेज हूँ मैं इससे जीर जाओंगा लेकिन कछुय को अपनी चाल का पता था कि मैं इससे कम भागता हूँ तो इसलिए मुझे चलते ही रहना चाहिए न कि रुखना चाहिए ठकना चाहिए है ना, तो हमने कछुआ बनना है भले ही लेकिन हमें क्या करना पढ़ेगा, निरंतरता के साथ आगे पढ़ना है ये चीज है यही सफलता का मूल मंत्र है बीच में कहीं भी कुट कर दिया बीच में करगोश बनने की कोशिश की तो समझो हम ढह गए तो इसलिए हमेशा बढ़ते रहिए चलते रहिए धकना मना है और एक और बात लास में कि जब तक तोड़ेंगे नहीं तब तक छोड़ेंग कर दो